हेलो दोस्तों है देखिया आया है रेस्क्यू करने के लिए यह फून आया अभी देखते हैं कहां पर है साफ कौन सा साफ है अभी देखिये उल्ग बता रहा है कि इसी के आसपास है और ढूंड रहा है अब देख सकते है अभी भार जा रहा है अभी जिस जगह देखे हैं उस जगह पर फिर वापसी जा रहा है क्योंकि लोग बता रहा है कि अभी जश्ट देखे हैं अभी वहीं पर हुए और अभी कहीं गया भी नहीं है कि देखातों हां कि खाली बंदा वाई सब फोन करें हैं अधुक्तों हम आपसे कह रहा हैं कि मेरे वीडियो को सस्क्राइब जरूर करिएगा कि हम लोग हमेशा नए-ए वीडियो के साथ आते हैं नए-ए जगह पर नया-ए रेस्क्यू करते हैं और नए-ए जनकारिया देते रहते हैं कि इसलिए वीडियो को सस्क्राइब परना बिलकुन ना बोले सस्क्राइब जरूर करते और देखिए बता रहा है कि इसी जगां पर छीपा हुआ है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसको अभी हटा भी रहा है अगर यहां पर होगा तो जरू निकलेगा ज़र से बढ़िया बात है तक ही भूण भी देख लिएक तो उनके अदर डर बैढ गी एक यहोगों को जानकारी नहीं होति आना कि कौना साथ कितना जरीला होता है कितना जरीला नहीं होता है कि कुछ के अधे विरेश्ट्र कर्ञान हूगत कर दो बता तो रहें कि यहीं पर देखे थे और अभी भी सारा से बता ही रहें कि इसी जगह पर देखे थे और वो उसी जगह पर देख भी रहें गहुं आदिग्या भी गढैंद भी दोडें हैं और अभी भाग रहा है और उसके पिछे बुष घक रहा है देखे कहां गया भी फ़कल लिए हैं पखली का काम किये हैं, भागते हुए थापको दोडा कर पखड़े हैं, और यह बहुत बड़ी बात हुई, क्योंकि हमको लग रहा है कि ऐसा रेशक्यु आप जेली डेखे नहीं होगे, पहली बर गर्खे होगे, कि जादै तर इसकी आप अशारी कर दूड़ा जाता है लेगा बन की पहड़ा गया है जैसा कि आप लाइब देखे हैं देख सकते हैं कि यह कितना बड़ा है यह साप जो है ध्यारीदा नहीं होता है पहचान आपको बतादू यह यामत्रोर से दिखेंगे तो हर जंगा पाया जाता है और इसकी आखे थोड़ी बड़ी-बड़ी होती है कि भीड़ी काफी लगी हुई है और देखी अब इसको डब्बे में बन करेंगे और फिर इसको जल्दी चंगलु में जाकर छोड़ेंगे रिलीज करेंगे और इसके पैचान को जो में बताया हुए कि आखे इसको बड़ी होती है इसका थोड़ा मु जो होता है न चूप टाइप पहोता है इस पे आपको ध्यान देना है और मैं बात आपको बता दो कि मैं इस साफों को जल्दी ही जंगलु में रिलीज करूँ गा और उसका भी वीड बनाकर डाला भी है आप देखिए और बने रही है हम मिलते हैं फिर आगए आपको निश्ट वीडियो